नमस्ते मित्रों, फिर एक नई आस और उमंग के साथ, नए उत्साह के साथ मैं आपसे फिर एक मुखातिब होने आया हूँ। देखिएगा, जो हमारी जो गणित है, meths है, उसका हम लोग 17.3 कंप्लीट कर चुके थे पिछले वीडियो में। अब देखिएगा, जो नया जो हमारा जो समांतर माध्य चलेगा केंद्रीय प्रवृत्ति के माप में, वो चलेगा 17.4 में। इस समांतर माध्य का नाम दिया गया है कल्पित माध्य। क्या दिया गया है? कल्पित माध्य। क्या नाम है मित्रों? कल्पित माध्य। क्या नाम है? कल्पित माध्य। Assumed mean. क्या है? Assumed mean. देखिएगा, ये अपना जो समांतर माध्य है, इसमें कोई विशेष प्रक्रिया नहीं है, थोड़ा सा सामान्य से अलग चीज करनी है, लेकिन जिस प्रकार से इसका नाम दिया गया है कल्पित, आपको कल्पना करनी है, एक संख्या की क्या करनी है, कल्पना करनी है। तो यहां पर Assumed करना है एक संख्या को, और वो किसमें से निकालेंगे संख्या? एक्स चर में से निकालेंगे। एक्स चर में से संख्या क्यों निकाली जाती है मित्रों? कभी-कभी जो आप लोग सोचते हो, आप लोग कभी-कभी इमेजिन करते हो, तो यहाँ पर आपको एज्यूम जो करना है वो क्यों करना है, ये रीति क्यों अपनाई जा रही है? क्योंकि कभी-कभी क्या होता है मित्रों, हम लोग पढ़ते हैं या फिर यूं कहें कि सामान्य जो व्यवहारिक जीवन में कोई भी आंकड़े बहुत अधिक होते हैं, उन आंकड़ों को सरल बनाने के लिए हमारे लिए जो पुस्तक में एक नई विधि आई है वो है कल्पित माध्य। किसी भी कठिन कार्य को हम लोग सरल बनाने के लिए क्या करते हैं, कल्पित माध्य, मतलब उसकी कल्पना करते हैं, क्योंकि आप कठिन कार्य को नहीं कर पा रहे हो, उसकी कल्पना करते हो। जैसे मैं लेक्चरर बन जाऊं, मैं ये बन जाऊं, आईएएस बन जाऊं, आईएफएस बन जाऊं, इस प्रकार की कल्पना करते हैं, क्योंकि उस कठिन कार्य को आपको करना है समाज में। इसी प्रकार से यहाँ भी क्या करना है, कल्पना करनी है, और हमारी जो कल्पना है मित्रों वो साकार होगी। लेकिन कैसे, इस प्रश्न को हल करने के बाद में ये जो टॉपिक है इसको समझने के बाद हमारी कल्पना क्या हो जाएगी मित्रों, साकार हो जाएगी। यस, देखिएगा, कल्पित जो माध्य हैं ये हम कैसे याद करते हैं, इसके लिए हम सबसे पहले देखते हैं कि हमारे पास में एक्स चर होता है, एक्स वैल्यू होती है। इसमें जैसे संख्या आ गई 1500, 2000, 2500, 3000, 3500। टेक्निकल टीम लाइट अच्छी है, यस। अब देखिएगा आप लोग, यहाँ पर हम जो फ्रीक्वेंसी देखते हैं, जो यहाँ पर हमारे पास में जैसे यहाँ पर फ्रीक्वेंसी आ गई 2, 4, 7, 8 और यहाँ पर लिख लीजिएगा आप लोग 9।
यहां पर मैं कर देता हूं दस। क्या कर दिया अपन ने, दस। तो यहां पर क्या करते हैं, कल्पित माध्य कैसे मानते हैं, कल्पना कैसे करते हैं, लेकिन आंकड़ों को देखकर कल्पना की जाती है मित्रों, सपने नहीं आते हैं। प्रश्न को हल करने के लिए यहाँ पर प्रश्नमाला में प्रश्न को देखना पड़ता है, संख्याओं को देखना पड़ता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हमारे पास में जो एक्सचर है वो इस प्रकार दिया हुआ है, साथ ही में जो हमारे पास में फ्रीक्वेंसी है वो दी हुई है। तो यहाँ पर या तो आप लोग क्या करें कि जो कल्पित माध्य हैं इसमें आपको Assumed जो mean मानना है, निकालना है, उसके लिए हम क्या करते हैं, डेविएशन करते हैं। क्या करते हैं, डेविएशन करते हैं, डेविएशन करते हैं। इसको बोलते हैं हिंदी में विचलन करते हैं। क्या करते हैं, विचलन। विचलन मैंने क्या हो गया, वी और प्लस चलन, मतलब विपरीत नहीं चलना, चलने की परंपरा से थोड़ा सा हटके चलना है। देख लीजिएगा, वी और चलन, चलना तो है लेकिन थोड़ा सा क्या है, विपरीत नहीं चलना, चलने की परंपरा से थोड़ा सा हटके चलना है, यही इसका अर्थ है। किसका, डेविएशन का। किसका, डेविएशन का। तो यहां पर हम लोग डेविएशन निकालने के लिए क्या करते हैं, किसी भी एक्स चर को हम लोग एज्यूम कर सकते हैं, उसकी कल्पना कर सकते हैं कि यही हमारा क्या होगी, वैल्यू होगी। देखिएगा यहां पर एक वैल्यू मान लें पच्चीस सौ, इस प्रकार से मान सकते हैं। या फिर क्या करते हैं कि सबसे सरल तरीका है, आपको एज्यूम नहीं करना, और यहां पर आप देख लीजिएगा जो फ्रीक्वेंसी है इसमें सबसे बड़ी जो फ्रीक्वेंसी है, मीन्स सबसे अधिक बार बारंबारता है, सबसे अधिक बार आई है, उसको ही क्या मान लेंगे हम लोग, उसके सामने वाली जो एक्स बार एक्स चर है उसको ही क्या मान लेंगे, Assumed मान लेंगे, कल्पना कर लेंगे। तो यहाँ पर दस है तो दस को कितना, दस के सामने कितना है एक्स चर, पच्चीस सौ आ गया। बस करना कुछ नहीं है, यहाँ पर एज्यूम कितना कर लिया, पच्चीस सौ कर लिया, और यहाँ पर पच्चीस सौ तो एक्स जो चर है तो Assumed मानकर डी वन डेविएशन निकालने के लिए एक्स माइनस ए कर देते हैं। मतलब एक्स चर में से ए जो हमने यहाँ पर संख्या ली है, Assumed जो किया है, उसको माइनस करते हुए कुछ नहीं करना। जैसे पंद्रह सौ में से आपको क्या घटाना है, पच्चीस सौ घटाना है। पंद्रह सौ में से क्या घटाएंगे आप लोग, पच्चीस सौ। तो यहां पर हमारे पास मित्रों कितना आ जाएगा, एक हजार। कितना आ जाएगा, एक हजार। अब ये हजार कैसा है, माइनस संख्या में। कैसा है, माइनस संख्या में है। साथ ही में दो हजार में से पच्चीस सौ जाएंगे तो हमारे पास में कितना होगा मित्रों, देख लीजिएगा आप लोग, कितना हो जाएगा, पाँच सौ। कितना हो जाएगा? पाँच सौ, पाँच सौ जिसे कहते हैं हम लोग। माइनस में आएगा ये संख्या, किसमें आएगी? माइनस में। साथ में पच्चीस सौ में से पच्चीस सौ घटाएंगे तो कितना आ जाएगा? जीरो। साथ में तीन हजार में से, क्योंकि यहाँ पर एक्स चर पहले लिखेंगे तो तीन हजार में से हम लोग पच्चीस सौ घटाएंगे तो कितना आएगा? पाँच सौ। साथ ही में यहाँ पर पैंतीस सौ में से हम लोग कितना घटाएंगे? पच्चीस सौ, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा? एक हजार आ जाएगा। कितना आ जाएगा? एक हजार आएगा। मित्रों मैं आपको एक चीज बता दूं कि डेविएशन का मान यदि हम लोग पुनरावर्ती भिन्न से कर रहे हैं, पुनरावर्ती भिन्न से कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या होगा? हमेशा हमेशा डेविएशन का मान क्या होता है? जीरो होता है। कितना होता है? जीरो होता है। लेकिन पुनरावर्ती भिन्न नहीं होने के कारण हमारे पास में ये कभी प्लस माइनस में भी आ जाता है। यहाँ देख लीजिएगा आप, एक हजार और पाँच सौ कितना हो गया? पंद्रह सौ। यहाँ कितना हो गया? पंद्रह सौ। तो इस प्रकार से माइनस और प्लस की संख्या क्या हो गई? जीरो हो गया। अब हम क्या करते हैं कि यहाँ पर हमारे पास में डी वन आ गया, डेविएशन आ गया, एफ डी ये करते हैं, एफ और डी। जिस प्रकार से हम लोग एफ एक्स कर रहे थे यहाँ भी वैसे ही करना है। एफ और डी को क्या कर लेंगे? मल्टीप्लाई कर लेंगे। और इस प्रक्रिया से गुजरने के पश्चात हमें फॉर्मूला अप्लाई करना है। और फॉर्मूला होता क्या है देखिएगा आप लोग, सरल सा फॉर्मूला है, कुछ चेंज करना नहीं है। देखिएगा कैसे, कल्पित माध्य का हमारे पास में फॉर्मूला है एक्स बार समांतर माध्य ए प्लस जो आपने कल्पित किया है, जिसकी कल्पना की है, जिसको Assumed किया है, A plus sigma F one frequency और D one means sigma F into D हो गया। सिग्मा एफ इंटू डी का क्या लेना है यहाँ पर? योग लेना है समझ। आगे देखिएगा सिग्मा एफ वन ले लेना है और हमारा यहाँ पर क्या आ जाएगा? यही आंसर होगा, यही एक्स बार हो जाएगा। कुछ करना नहीं है, इसका आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं और अच्छा लिख देता हूँ इसको। एक्स बार बराबर A plus sigma F one F one D one साथ में सिग्मा एफ वन। ये हमारा फॉर्मूला है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप लोग। अब देखते हैं हम प्रश्नमाला सत्रह पॉइंट चार का पहला ही प्रश्न देखते हैं। देखिएगा आप लोग, मित्रों, जिस प्रकार से आपका लेवल है, टेंथ जो लेवल है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग धीरे धीरे चलते हैं, स्लो स्लो चलते हैं, क्योंकि हमारा पढ़ाना जब सार्थक है जब तक आपको कोई चीज़ समझ में आए। जब तक कोई चीज़ समझ में नहीं आएगी तो हमारा पढ़ाना सार्थक नहीं है बिल्कुल भी। तो इसीलिए मित्रों हम लोग धीरे धीरे चलते हैं। और कहा भी गया है कि धीरे धीरे रे मना, धीरे धीरे सब कुछ होए, माली सिंचे सोगड़ा, ऋतु आए सो फल होए। बस यही करना है आपको भी कि धीरे धीरे चलना है। किसी भी चीज़ को हम निरंतर प्रयास करेंगे तो हमारे जहन में वो चीज़ जरूर फिट हो जाएगी मित्रों। यदि आप लोग भागा दौड़ी मचाओगे तो कहीं ना कहीं आप निश्चित आपका नुकसान कर रहे हैं। ये देखिएगा आप लोग, पहला प्रश्न क्या है, निम्न बारंबारता बंटन का माध्य कल्पित माध्य की सहायता से ज्ञात कीजिए। इसमें पहला प्रश्न है हमारे पास में एक्स चर कितना है, आठ सौ, आठ सौ बीस, आठ सौ साठ, नौ सौ, नौ सौ बीस, नौ सौ अस्सी और एक हजार। कितना है, एक हजार। हाँ तो मित्रों देखिएगा आप लोग प्रश्न को, बहुत आसान सा कार्य करना है, कुछ भी नहीं है और बहुत आसान प्रश्न है आपके, क्योंकि यूं कहें कि ये एक सांख्यिकी का इंट्रोडक्शन है। क्या है, इंट्रोडक्शन है किसका, स्टेटिस्टिक्स का। तो देखिएगा आप लोग प्रश्न किस प्रकार से हमारा प्रश्न है। तो यहाँ पर ये हमारी एक्स वैल्यू है, क्या है मित्रों, एक्स वैल्यू है। तो यहाँ पर प्रश्न में दी हुई है। अब हम बात करें आगे जो हमारे पास में फ्रीक्वेंसी है वो देखते हैं। तो कितनी फ्रीक्वेंसी यहाँ पर है, सात, चौदह, उन्नीस, पच्चीस, बीस, दस और पाँच। अब यहाँ पर हमें एक्स चर दिया हुआ है, एफ वन दिया हुआ है, तो हम लोग क्या करें, सामान्य से कर सकते हैं क्या, एफ एक्स कर सकते हैं। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं करना है, क्योंकि प्रश्न में दिया हुआ है कि कल्पित माध्य ज्ञात करना है। क्या करना है? Assumed mean याद करना है। और Assumed mean याद करने के लिए जिस प्रकार से हमने जो पूर्व उदाहरण समझा उसी प्रकार से यहाँ पर जो कार्य करना है, कैसे कि यहाँ पर आपको एज्यूम करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? एज्यूम करना पड़ेगा। एज्यूम आप इसमें से कोई सी भी संख्या कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं होगी आपको, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। देखिएगा कैसे, जैसे यहाँ पर मैं कर लूँ 900, 920, 980, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। या फिर यूं कहें कि फ्रीक्वेंसी देखकर सबसे सरल तरीका है, आपको अपना दिमाग नहीं खपाना है, प्रश्न के अकॉर्डिंग हम चलते हैं। तो ये कहती है हमारी प्रश्नमाला कि आपको फ्रीक्वेंसी में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, ये देखकर आप आपके कल्पना जो नंबर ले रहे हो, जो कल्पित नंबर ले रहे हो, उसका आप लोग मान सकते हो। कैसे? जैसे यहाँ पर अपने पास है कितना, 25 सबसे बड़ा फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी में सबसे बड़ा यदि 25 है मित्रों, तो यहाँ पर एज्यूम किसको मानेंगे? 900 को मानेंगे। किसको मानेंगे? 900 को। आप ऐसे मत कर देना आज घर जाकर सबसे बड़े दादाजी हैं तो उनको भी कल्पना करने लग जाओ, उनको भी एज्यूम करने लग जाओ, ऐसा नहीं करना है आपको। प्रश्नमाला को प्रश्नमाला तक ही सीमित रखना है, ओके। क्योंकि कहते हैं सभी नियम सभी जगह लागू नहीं होते हैं, है ना, ये चीज ध्यान रखनी है। तो यहाँ पर देखिए आप लोग एज्यूम कितना है, 900 है। यहाँ पर आपको x माइनस ए करना है, मीन्स x जो चर है उस चर में से माइनस करना है a को, Assumed को। तो 900 को देखिए यहाँ पर हम 800 में से 900 माइनस करते हैं तो कितना आएगा, माइनस का 100 आएगा। कितना आएगा, माइनस का 100। 820 को माइनस करते हैं 900 में से तो कितना आएगा, 80 आएगा। कितना आएगा, 80। 860 में से माइनस करते हैं 900 को तो हमारे पास में आ जाएगा 40। कितना आएगा, 40। इसी प्रकार से 900 में से 900 0, 920 में से 900 गए तो 20, साथ ही में 980 में से 900 गए तो कितने आ गए, 80। और यहाँ पर 1000 में से 900 गए तो 100, यहाँ पर कितना हुआ 200, यहाँ पर हो गया 120। मित्रों ये कहीं ना कहीं प्रश्नमाला में ही त्रुटि मान सकते हैं, क्योंकि एक रूल है हमारे पास में कि कोई भी विचलन होता है उस विचलन का योग मैं बता दूं आपको हमेशा हमेशा कितना होता है, जीरो होता है। क्योंकि ये जो बीच की यदि हम संख्या लेते हैं माध्य मान करके, उसको सबसे अधिक बारंबारता मान करके, तो डेविएशन में ये माइनस वाली संख्या और प्लस वाली संख्या बराबर हो जाती है, जीरो मान आता है हमेशा डेविएशन का। लेकिन यहाँ पर मैंने आपको रूल बनाया, रूल बताया, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर हमारे पास में देखिएगा आप लोग कितना डिफरेंस आ रहा है, यहाँ पर 200, 200 और यहाँ पर 220, तो 20 का माइनस का डिफरेंस आ रहा है। ये कहीं ना कहीं प्रश्न में त्रुटि हो सकती है। आगे देखिएगा आप लोग, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं कि जो एफएक्स कर रहे थे उसके अकॉर्डिंग हमें क्या करना होगा कि यहाँ पर F1 और D1, According to formula, according to formula क्या करना है, X bar A plus sigma F one D one sigma F one, ये करना है आपको। तो यहाँ पर हमारे पास में एफ वन तो आ गया, कितना देखिएगा आप लोग, ग्यारह ग्यारह नौ बीस, पाँच पच्चीस, पच्चीस और पाँच तीस, तीस का कितना जीरो, कितना आ गया तीस का जीरो आ गया। और यहाँ पर तीन, तो चार पाँच छः सात आठ नौ दस, कितना हो गया सौ हो गया। तो एफ वन तो सिग्मा एफ वन तो कितना हो गया सौ हो गया। एफ डी कितना है, इसको आपस में मल्टीप्लाई कर लेंगे एफ और डी की वैल्यू, तो कितना हो जाएगा हमारे पास में सात सौ, कितना हो जाएगा सात सौ। यहाँ पर हम अस्सी को चौदह से गुणा करते हैं तो कितना होगा हमारे पास में, अस्सी को यदि हम लोग चौदह से गुणा करते हैं तो कितना हो जाएगा हमारे पास में, चौदह को ग्यारह सौ और छब्बीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा ग्यारह सौ छब्बीस। उन्नीस को करते हैं तो, तो हमारे पास में सात सौ साठ हो जाएगा। फिर हम लोग पच्चीस को जीरो से करते हैं तो जीरो, फिर बीस को बीस से करते हैं तो चार सौ, कितना हो जाएगा चार सौ। और अस्सी को दस से करते हैं तो आठ सौ, और पाँच को सौ से करते हैं तो पाँच सौ, कितना हो जाएगा पाँच सौ हो जाएगा। यहाँ पर मित्रों ये जो संख्या है हमारी वो डेविएशन से पहले, सॉरी एज्यूम से पहले जो किया था उससे ऊपर की संख्या तो किसमें आएगी, माइनस में आएगी हमेशा, और यहाँ पर क्या आएगी प्लस में आएगी, क्योंकि डेविएशन बीच में से लिया है तो पूर्व वाली संख्या है वो हमेशा माइनस में रहेगी और बाद वाली संख्या वो प्लस में रहेगी। ये चीज मैं आपको लाइन नंबर पढ़ाऊंगा, एक्स्ट्रा जो क्लासें होगी उसमें लाइन नंबर बताऊंगा, उसमें माइनस प्लस का आपको खेल सिखाएंगे। तो यही देखिएगा आप लोग यहाँ पर। तो यहाँ पर अभी प्लस कर लेते हैं तो माइनस और माइनस को प्लस करते हैं, माइनस माइनस संख्या को हम प्लस करते हैं तो हमारे पास में पच्चीस सौ छियासी आएगा, कितना आएगा पच्चीस सौ छियासी आएगा। और प्लस की संख्या को करते हैं तो हमारे पास में कितना आ जाएगा सत्रह सौ आ जाएगा, कितना आ जाएगा सत्रह सौ आ जाएगा। देख लीजिएगा तेरह सौ और चार सौ सत्रह सौ। इसको माइनस करने पर हमारे पास में छः आठ और बात करें पच्चीस में से सात गया तो हमारे पास में आठ सौ छियासी आ जाएगा। अब जो अपन फॉर्मूला है उसमें रख लेते हैं वैल्यू को, एक्स बार समांतर माध्य, यहाँ पर हमारे पास में Assumed कितना किया था, तो Assumed था हमारे पास में नौ सौ, कितना था मित्रों नौ सौ, प्लस यहां पर ध्यान ये रखना है आपको हमेशा हमेशा कि जो ये वैल्यू है हमारी, अपन ने एफडी किया, उस एफडी में जो वैल्यू है, सिग्मा एफडी की जो वैल्यू है वो माइनस में है या प्लस में, इतना सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा मित्रों। सिग्मा एफडी की वैल्यू कितनी है, आठ सौ छियासी। अच्छा, आठ सौ छियासी किस में है, माइनस में है। किस में है, माइनस में। तो हमें भी यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, माइनस में ही रखना पड़ेगा। बटा कितना है मित्रों, सिग्मा एफ की वैल्यू कितनी है, सौ है। तो यहाँ पर हम लोग भाग देते हैं तो हमारे पास में आठ पॉइंट छियासी आ जाता है। अब हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पर जो ये वैल्यू है हमारी, इसको देखते हैं नौ सौ। अब ये जो प्लस है तो प्लस के सामने जो संख्या है वो किस में है, माइनस में है। तो यहाँ पर ये किस में हो जाएगा, ये भी माइनस में अपना चेंज हो जाएगा। और 900 में से आठ पॉइंट छियासी घटाने पर कितना आएगा, सॉरी आठ पॉइंट आठ छः, क्योंकि दशमलव के बाद में किसी भी संख्या को पॉइंट के बाद किसी भी संख्या को इकाई अंक में ही बोला जाता है। ये मैं आपको सिखाऊंगा एक्स्ट्रा क्लास में, देखिएगा कैसे। तो यहाँ पर हमारे पास में आ गया आठ सौ इक्यानवे पॉइंट चौदह, कितना आ जाएगा, आठ सौ इक्यानवे पॉइंट चौदह। तो मित्रों इस प्रकार से हमारा आंसर हो गया, कितना, आठ सौ इक्यानवे पॉइंट चौदह। ये हमारा कल्पित माध्य से आंसर हुआ। ओके, देखिएगा आगे टेक्निक। देखिए प्रश्न नंबर एक बहुत ही आसान था। उसके बाद हम चलते हैं प्रश्न नंबर तीन की ओर। किसकी ओर, प्रश्न नंबर तीन की ओर। तो मित्रों जिस प्रकार से आप लोगों को थोड़ा समझ में आया होगा कि व्यक्तिगत श्रेणी क्या है, खंडित श्रेणी क्या है, अखंडित श्रेणी क्या है, वर्गीकृत श्रेणी क्या है, ये चीजें आपको समझ में आ रही होगी। तो इसी प्रकार से यहाँ पर अपने पास में पुनः वर्गीकृत श्रेणी आ चुकी है। क्या आ चुकी है, वर्गीकृत श्रेणी आ चुकी है। कैसे, सौ से डेढ़ सौ, डेढ़ सौ से दो सौ, इस प्रकार से हमारे पास में श्रेणी आ गई है। सामने अपने पास में फ्रीक्वेंसी दी हुई है। अब हमारे पास में जो फ्रीक्वेंसी दी हुई है तो वो तो ठीक है, लेकिन हमें क्या करना पड़ेगा कि यहाँ पर डेविएशन निकालने से पहले एक पुनीत कार्य करना पड़ेगा, अच्छा कार्य करना पड़ेगा मीन्स। तो देखिएगा कैसे कि ये जो लोअर लिमिट है और जो अपर लिमिट है इसमें जोड़कर दो का भाग देने के पास में हमारे पास में एक्स चर की प्राप्ति हो जाएगी। किसकी प्राप्ति हो जाएगी? एक्स चर की। देखिएगा बहुत ही आसान है। कैसे कि यहाँ पर एक्स चर याद करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले लोअर लिमिट और अपर लिमिट मीन्स क्या हो गया कि 100 प्लस 150 का योग करके दो का भाग देंगे, मीन्स 250 में हम लोग दो का भाग देते हैं तो हमारे पास में मित्रों 125 प्राप्त होते हैं। कितने होते हैं? 125 प्राप्त होते हैं। देखिएगा कि जो 125 प्राप्त हो गए, कितने हो गए? 125। अब यहाँ पर हम लोग पुनः वही क्रिया कर सकते हैं या फिर यूं कर सकते हैं कि इनमें कितने का डिफरेंस है, वर्ग में जो क्लास में कितने का डिफरेंस है, 50 का डिफरेंस है। देख लीजिएगा यहाँ पर भी 50 का है, यहाँ भी 50 का है, यहाँ पर भी 50 का। इस प्रकार से हमें कुछ नहीं करना है। 125 में एक्स चर की पूर्ण वैल्यू याद करने के लिए मैं सब में 50 50 50 50 प्लस करने हैं। एक और करके देख लेते हैं, 150 प्लस 200 कितना हुआ? 350। 350 में दो का भाग देके देख लेंगे तो यहाँ पर हमारे पास में हो गया 175। कितना हो गया? 175 हो गया। तो वही बात जो मैंने बताया आपको पहले कि 50 50 ऐड करने हैं, यहाँ पर करते हैं तो 225 हो जाता है, यहाँ पर 50 ऐड करते हैं तो 275 हो जाता है, यहाँ पर करते हैं 325, यहाँ पर करते हैं 375, यहाँ पर तीन सौ सॉरी चार सौ पच्चीस, यहाँ पर चार सौ पिचहत्तर, कितना हो जाएगा? 475 हमारे पास में आ जाएगा। अब ये हमारी एक्स चर, ये जो वैल्यू है यहीं से प्रश्न को आगे की ओर ले चलना है। कैसे कि यह है एक्स चर, अब इस एक्स चर के सामने फ्रीक्वेंसी देखनी है तो हमें देखना है कि सबसे ज़्यादा जो फ्रीक्वेंसी है वो किसकी है। तो ये देखने के लिए हम देखते हैं कि जो हमारे पास में फ्रीक्वेंसी है वो यहाँ पर वैसे तो देखा जाए तो 40 आ रही है, कितनी आ रही है? 40, लेकिन हम यहाँ 40 नहीं लेकर के और मध्य की वैल्यू ले लेते हैं, मिड वैल्यू ले लेते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा आप लोग, यदि हम 30 के सामने की एक्स चर को ले लेते हैं तो अपने पास में Assumed कितना हो जाता है?
पच्चीस। कितना हो जाता है? तीन सौ पच्चीस। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं कि x minus a means x चर में से Assumed वैल्यू को घटाते हैं। 125 में से 325 माइनस करते हैं तो हमारे पास में कितना आएगा कि 325 माइनस करेंगे किसमें से? 125 में से, तो यहाँ पर हमारे पास में 200 बच जाएगा। कितना शेषफल बच जाएगा? 200। और 200 किसमें होगा? माइनस में होगा, क्योंकि कोई भी छोटी से छोटी से बड़ी संख्या घटाने पर वहां पर माइनस ही होता है। तो यहाँ पर देखिएगा एक सौ पिचहत्तर में यहाँ पर इसमें घटाते हैं तो कितना होगा कि एक सौ पिचहत्तर से 325 गए तो कितना हो जाएगा? पाँच और दो, यहाँ पर कितना हो जाएगा? 250। अब यहाँ भी हमारे पास में ये जो वैल्यू है ये बढ़ती हुई चली जाएगी 50 50 के डिफरेंस में। तो यहाँ पर 50 करें तो यहाँ पर कितना आ जाएगा? 300 आ जाएगा। कितना आ जाएगा? 300। सॉरी सॉरी घटेगा नहीं, बढ़ेगा नहीं, सॉरी, यहाँ पर आपके पास में घटेगा। क्या होगा? घटेगा, क्योंकि अपन को यहाँ पर माइनस में चल रहा है, जब प्लस में चलेंगे तो वहां पर बढ़ेगा। तो यहाँ पर हमारे पास में 325 में से हम लोग जब 125 में से घटाते हैं कितना? 325, तो पाँच में से पाँच, और यहाँ पर देखिएगा आप लोग बहुत ही 125 जीरो, और यहाँ पर जीरो, यहाँ पर 200, कितना आ रहा है? 200। अब एक सौ पिचहत्तर घटाएंगे 325 में से, तो यहाँ पर देखिए कितना आ रहा है? जीरो, यहाँ पर कितना आ रहा है? बारह में से सात जाने के बाद पाँच, और यहाँ पर ये एक, तो कितना आ जाएगा? 150। कितना आ जाएगा? 150। और किसमें आएगा? माइनस में, क्योंकि यहाँ पर हम छोटी से छोटी में से बड़ी संख्या घटा रहे हैं। यहाँ पर देखिएगा कितना आ जाएगा? 100, यहाँ पर कितना आ जाएगा? 50, और यहाँ पर कितना आ जाएगा? जीरो। अब यहाँ पर आगे जो प्लस की संख्या आ गई, 375 में से 325 घटाएंगे तो 50, इसमें 100, इसमें 150। यस, अब हम क्या करते हैं कि यहाँ पर F इंटू डी करते हैं। क्या करते हैं? F इंटू डी करते हैं, F इंटू डी करते हैं। तो देखिएगा आप लोग क्या करना है कि 200 को गुणा करना है किससे? 24 से। तो हमारे पास में कितना हो जाएगा? 4800। कितना हो जाएगा? 4800। पंद्रह चौक साठ, तो यहाँ पर हो जाएगा 6000। 100 को 3 से करेंगे तो 3300, 3300 हो जाएगा। यहाँ पर पाँच को सॉरी पचास को यदि हम लोग 28 से गुणा करते हैं तो कितना हो जाएगा? 1400 हो जाएगा। जीरो को 30 से करते हैं तो जीरो ही रहेगा। 50 को 22 से गुणा करने पर हमारे पास में कितना हो जाएगा?
ग्यारह सौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा? ग्यारह सौ हो जाएगा। साथ ही में सौ को सोलह से करने पर सोलह सौ हो जाएगा और पंद्रह को सात से करने पर हमारे पास में एक हजार पचास हो जाएगा। अब ध्यान क्या देना है कि जो एफ डी है इसकी वैल्यू क्या सभी प्लस में है क्या? नहीं है। तो ये माइनस में है, ये माइनस में, ये माइनस में, ये माइनस, तो माइनस माइनस का योग अलग करेंगे तो हमारे पास में माइनस माइनस का योग करते हैं तो कितना आता है, इसको मैं मिटा देता हूं। तो माइनस माइनस का योग आता है जीरो, बारह और ये पंद्रह। यहाँ पर देखिएगा पाँच और छः, ग्यारह, ग्यारह और तीन, ग्यारह और तीन चौदह, चौदह एक पंद्रह। तो इस प्रकार से माइनस की वैल्यू कितनी आ गई, पंद्रह हजार पाँच सौ। प्लस की देखिएगा जीरो जीरो और जीरो, तो यहाँ पर एक जीरो, यहाँ पर पाँच, यहाँ पर सात और यहाँ पर तीन, सैंतीस सौ पचास। कितना आ गया, सैंतीस सौ पचास। अब इस एफ डी को योग करने के लिए, सिग्मा एफ डी करने के लिए हम क्या करेंगे, इन दोनों का योग करेंगे। तो यहाँ पर जो हमारा Assumed वैल्यू थी उससे ऊपर वाली जो संख्या है एक्स चर की, उसको डेविएशन निकालने पर वो संख्या किसमें थी, माइनस में थी। तो एफ डी करने पर भी वो संख्या किसमें रहेगी, माइनस में रहेगी। तो माइनस वाली संख्या को और प्लस वाली संख्या को योग करने पर जो संख्या आए शेष रहेगी हमारे पास, उसके अकॉर्डिंग हम प्रश्न को हल करेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा पंद्रह सौ सॉरी पाँच पंद्रह हजार पाँच सौ हमारे पास में क्या है, माइनस की वैल्यू है, सैंतीस सौ पचास क्या है, प्लस की वैल्यू है, जो किसमें कन्वर्ट है। तो ये जो वैल्यू है ये प्लस में है और ये जो बड़ी वैल्यू है किसमें, माइनस में। तो ये तो निश्चित है कि जो हमारे पास में जो शेष रहेगा वो किसमें रहेगा, माइनस में रहेगा। देख लीजिएगा आप लोग, जीरो में से जीरो, पाँच, यहाँ पर पंद्रह, पंद्रह में से सॉरी हाँ पाँच बचेगा, यहाँ पर दस हो गया, फिर यहाँ पर चौदह, चौदह में से सात गया तो सात, और यहाँ पर एक इधर गया तो यहाँ पर चौदह, चौदह में से तीन गए तो हमारे पास में कितना बच जाएगा, ग्यारह बच जाएगा। तो ये हमारे पास में ग्यारह हजार सात सौ पचास शेष रहेगा। अब देखिएगा आप लोग, सबसे पहले फॉर्मूला लगाते हैं, X bar A plus sigma F D one बच जाएगा, सिग्मा एफ रह जाएगा। इसके बाद में हम लोग देखते हैं ग्यारह हजार सात सौ पचास जो माइनस का रहा, और यहाँ पर एफ का योग कितना होगा ये अपन लोग एक बार देख लेते हैं। इसमें है हमारा एफ का योग तीन सात सात और आठ कितना हो जाएगा, पंद्रह पंद्रह सोलह सत्रह, सत्रह और छः, सत्रह छः तेईस, तेईस और सात तीस हो जाएगा। तीन यहाँ पर रख लेंगे। यहाँ पर रखने के बाद हमारे पाँच, पाँच और चार नौ, नौ और तीन बारह, बारह और दो चौदह, चौदह और तीन सत्रह, सत्रह और यहाँ पर तीन कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। यहाँ पर हमारी जो वैल्यू रखेंगे एक्स बार, एक्स बार रखने के बाद में टेक्निकल टीम ब्राइटनेस सही है क्या, एक्स बार यहाँ पर रखते हैं तो हमारे पास में Assumed वैल्यू कितनी थी, Assumed वैल्यू थी हमारे पास में 325। कितनी थी, 325 थी। साथ ही में सिग्मा एफ डी की वैल्यू कितनी है, 11,750 और किसमें है, माइनस में 11,750। और सिग्मा एफ की वैल्यू कितनी है, ये है हमारी 200। कितनी है, 200। अब यहाँ पर हमें क्या करना है कि भाग देते हैं तो हमारे पास में यहाँ पर भाग आएगा अट्ठावन पॉइंट पिचहत्तर के समथिंग हमारा जो भागफल रहेगा। क्या रहेगा, भागफल रहेगा। और ये किसमें आपका माइनस में है, तो हमें क्या करना है कि जो एक्स बार में Assumed वैल्यू कितनी थी 325, इसमें से माइनस करना पड़ेगा अट्ठावन पॉइंट पिचहत्तर। कितना, अट्ठावन पॉइंट पिचहत्तर माइनस करना पड़ेगा। यदि हम लोग अट्ठावन पॉइंट पिचहत्तर माइनस करते हैं तो हमारे पास में दो सौ छियासठ पॉइंट पच्चीस हमारा आंसर हो जाता है। और यही हमारा क्या है मित्रों, आंसर है। तो देखिएगा आपको क्लास कैसी लगी, तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। इस पुनीत कार्य में आप सभी अपना सहयोग प्रदान करें। धन्यवाद, थैंक्स।